Hello guys welcome back to my channel so कैसे हो आप सब? आज हम बात करने वाले हैं top five false ceiling designs yes guys 2023 में ऐसे कौन से डिज़ाइन है जो बहुत ज़्यादा ट्रेंड हो रहे हैं? एंड ट्रस्ट मी गाइस इन पाँच डिज़ाइन से ना आप अपने पूरे घर की false ceiling बहुत आसानी से फाइनल कर पाओगे। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सो गाइज़ मैं हमेशा बोलती हूँ, जो हमारा फ़र्स्ट एग्ज़ाम्पल है कि plain ceilings are the best तो हमने फ़र्स्ट एग्ज़ाम्पल में वही किया है, पूरी ceiling को बिल्कुल प्लेन रखा है, बस एक साइड कोव दिया है हमने। एंड गाइज़ आपने मैंने, मैं आपको हमेशा कहा है, अगर आपका फ़ैन ऑफ़ सेंटर आ रखा हो ना तो लाइट्स कुछ ऐसे लगाओ कि आपका फ़ैन लाइट्स का सेंटर लगे। तो ये हमारा बेस्ट एग्ज़ाम्पल है उस चीज़ का। हमने यहाँ क्या किया हुआ है, जहाँ पे मेरे को फ़ैन चाहिए, मैंने उसके अकॉर्डिंग एल शेप में लगाई है मैग्नेट लाइट एंड पूरी ceiling को बिल्कुल प्लेन रखा है। देन फिर हमने प्ले किया है लाइट से। तो गाइज़ ये परफेक्ट एग्ज़ाम्पल है उन लोगों के लिए जिनको ना प्लेन ceiling रखनी है एंड जो उनका बेड है वो ऑफ़ सेंटर आ रहा है। तो इस सिनेरियो में सबसे ज़्यादा क्या चीज़ रहती है कि आप लाइट को ना ऐसा प्लेस करो कि फ़ैन उसका सेंटर लगे। एंड ट्रस्ट मी ये ceilings बनने के बाद बहुत अच्छी लगती है। एंड ऑफ़ कोर्स ये बहुत ज़्यादा हैवी बिल्कुल भी नहीं है। तो अगर आपके बेडरूम्स हैं या कोई भी ऐसा एरिया है जहाँ पे आपका फर्नीचर ऑफ़ सेंटर आ रहा है तो this example is best for those kind of rooms. Now second best example है कि living dining area के लिए कि दो फ़ैन भी आए हुए हैं शैंडलियर भी आए हुए हैं, लेकिन कोई design एलिमेंट ऐड नहीं करना, ceiling को बहुत प्लेन रखना है। तो उस केस में हमने यहाँ प्ले किया है लीनियर लाइट के साथ। हमने एल शेप में दो दो लाइट्स लगाई हैं अपोजिट डायरेक्शन में, जिनके लुक बनने के बाद बहुत ज़्यादा अच्छी आ रही है। And guys of course plain ceiling है तो ऑटोमेटिकली लुक बहुत ज़्यादा अमेजिंग आएगी। आपने यहाँ पर भी सिर्फ़ लाइट के साथ प्ले करना है एंड लाइट्स भी कुछ ऐसी लगाओ ना कि वो अपने आप में एक यूनिक पैटर्न बन जाए। जैसा कि हमने यहाँ किया है कि जो मेरी एल शेप खत्म हो रही, मैंने वहाँ पे तीन लाइट लगा दी एंड वही सेम चीज कॉपी कर दी अपोजिट साइड पे, ताकि ताकि ना जो एक ये ताकि ये एक पैटर्न बन जाए लाइट्स का एंड जिसकी लुक बहुत ज़्यादा अच्छी आए। एंड गाइस हमने यहाँ पे कर्टन्स के लिए अलग से स्पेस छोड़ी हुई है, उसके बाद ही false ceiling स्टार्ट करी है। नाउ थर्ड एग्ज़ाम्पल, कोई कोई घर है कंटेम्प्रेरी लुक में है, ceiling को प्लेन नहीं रखना, तो guys this is the best. आपने ना सिर्फ़ कर्व्स ऐड करने हैं। आजकल प्लेन से ज़्यादा कर्व्स का बहुत डिमांड है मार्केट के अंदर। हमने कुछ भी नहीं किया, पूरे रूम को ऑफसेट लिया 21 इंच का, एक पट्टा घुमाया जिसकी कॉर्नर्स को हमने कर्व कर दिया एंड सिर्फ़ लेवल का डिफरेंस दिया है एक से डेढ़ इंची का।
लुक बहुत ज़्यादा अमेजिंग आएगी एंड जो अंदर जहाँ फ़ैन है उसको डाउन कर दिया ताकि कोव आ जाए अच्छे से एंड बस दो ग्रूव्स दे दी दैट्स इट हमने बहुत ही कम प्ले किया हुआ है एंड लुक बहुत अमेजिंग आएगी इस, इसकी बनने के बाद। तो आपका कोई भी ऐसा रूम है जो कंटेम्प्रेरी लुक में फिनिश हो रहा है तो उसके लिए बिल्कुल बेस्ट है। हमने ना यहाँ पे मोल्डिंग यूज़ की ना कुछ यूज़ किया है, बस पैटर्न को उठाया है। जैसे कि जो मेरी वॉल देखो, इस वॉल पे भी ना यही सेम पैटर्न है, तो मैंने वही सिमेट्री को ऊपर लेके गई हूँ। एंड गाइस 2023 में ना सिमेट्री इज द की, आपको हर एक चीज को सिमेट्री दिखानी है। तो अगर आपकी वॉल पे ना मोल्डिंग्स कर्व नहीं है, सिंपल स्ट्रेट है, तो आप इसी सेम ceiling को ना स्ट्रेट लाइन में भी ले सकते हो, आपको अमेजिंग लुक्स मिलने वाले हैं। फोर्थ बेस्ट एग्जाम्पल, अगर आपको ना वुड यूज करना है तो गाइस वुड ना 2023 में बहुत मिनिमल चीज में यूज करना है, जैसे कि हमने इस ceiling में किया है, कुछ भी नहीं किया, प्लेन ceiling लेके ना ऑफसेट मारा, दो फीट का ऑफसेट लगा लो, उसके बाद सिर्फ एक नाली छोड़ी है छह इंच की, फिर पूरा जो हमें ceiling मिली वो मिल गई। बस जो हमें कॉर्नर्स दिख रहे हैं ना ceiling के, आपने अक्सर इनको प्लेन देखा होगा, जो ये ceiling बहुत पुरानी है बट अक्सर आपने ना इनको प्लेन देखा होगा। हमने कुछ भी मॉडिफिकेशन नहीं किया, बस जो मुझे थिकनेस दिखाई दे रही है ना दोनों पैनल की, उस पर हमने लगा दिया वुड। एंड वुड को ना पीओपी से डेढ़ इंच नीचे बाहर निकाला हुआ ताकि लुक बहुत ज़्यादा अमेजिंग आए। अगर आप ध्यान से देखो, जो मेरा जूम वाला एंगल है कि जो पीओपी है उसके लेवल से जो वुड की थिकनेस डेढ़ इंची आपको दिखाई दे रही है, जिसकी वजह से लुक और ज़्यादा इन्हांस हो रही है। तो ये बेस्ट है, लाइक आपने बहुत कम प्ले किया है एंड बहुत स्मार्टली प्ले किया है, खर्चा भी ज्यादा नहीं होगा एंड लुक तो अमेजिंग मिलेगी ही मिलेगी। Now guys last and the least, अगर ना चाहते हो कि यार कुछ ना अनोखा करना है, ceiling पे ग्लास यूज करना है, तो भी this is the best example. अब यहाँ पे भी ध्यान से देखो, हमने ग्लास के अंदर ना कोई लेवल डिफरेंस नहीं डाला। गाइस आपको 2023 में जितनी भी ceiling देखने को मिलेगी ना, सब में बहुत कम लेवल डिफरेंस देखने को मिलेगा। उसका रीजन क्या है? बिकॉज आजकल प्लेन ceiling ज्यादा प्रेफर करते हैं लोग एज कंपेयर टू लेवल के साथ प्ले करना, इसलिए कम से कम लेवल्स आपको ऐड करने हैं अपनी ceiling के अंदर। एंड गाइस बनने के बाद ना लुक बहुत अमेजिंग मिलेगी। तो हमने यहाँ कुछ नहीं किया, बिल्कुल प्लेन ceiling है। कॉर्नर में लगाइए एक प्रोफाइल लाइट जो कि है एक इंची की। उसके बाद सेंटर में ना जहाँ फैन है, फैन फैन का डाया होता है चार फीट का, तो वो चार फीट का डाया छोड़ के ना बस हमने लगाया है अठारह इंची का सेम सर्कल के अंदर ना ब्राउन लेकर ग्लास, जिसकी लुक बहुत ज़्यादा अमेजिंग आ रही है। एंड गाइज इसमें जो लेवल डिफरेंस भी है वो सिर्फ एक इंची का है, ताकि जो थिकनेस है वो हमको ना दिखे, जो ग्लास है उसको हम काफ़ी अच्छे से फिनिश कर पाए, इसलिए सिर्फ लेवल डिफरेंस दिया तो सिर्फ एक इंची का ही डिफरेंस दिया है, बाकी कोई लेवल डिफरेंस इसके इस ceiling के अंदर बिल्कुल भी नहीं है। एंड गाइज इसके साथ ना हमारा एक पैसेज जा रहा था, तो उस पैसेज में मैंने लगाई है यहाँ पे टीक के बटन्स जिसको हमने फिनिश किया है नेचुरल पॉलिश में। तो ये भी बहुत पुराना कंसेप्ट है, लेकिन ये कंसेप्ट ना कभी भी आउट नहीं होता। एंड गाइज लास्ट में एक और चीज़ इंक्लूड कर दी हूँ यहाँ पे, अगर ना कोई पैसेज है आपका, लाइक लॉबी पैसेज है, कोई भी पैसेज है, उसके अंदर आप इस टाइप की ceiling ले सकते हो। अगेन हमने बहुत ही प्लेन वे में प्ले किया है, पूरी ceiling को ना फुल प्लेन लेके सेंटर में निश दी है जिसको हमने तीन इंची अंदर किया ताकि लाइट अंदर से आए। उसके बाद अगेन हमने क्या किया है, डेढ़ इंच की पतली सी प्रोफाइल बनाई है जो मेरी ceiling से डेढ़ इंच डाउन है, ताकि आपको एक इल्यूजन क्रिएट हो कि लेवल डिफरेंस है, लेकिन लेवल डिफरेंस ना के बराबर है। एंड उसी के साथ दे दिया हमने एक छोटा सा ग्रूव। एंड गाइज एक चीज ध्यान रखना, जो जो ग्रूव का साइज होता है ना वो एटलीस्ट ना आठ एम एम वाइड होना चाहिए, उससे कम हो तो वो दिखाई नहीं देता, पेंट होने के बाद उसकी लुक अच्छी नहीं आती है। ऑप्शंस पसंद आ रहे हो ना तो आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। एंड गाइज ट्रस्ट मी, इन पाँच से छः ऑप्शंस के बाद आप अपने पूरे घर की ceiling आसानी से डिजाइन कर सकते हो, आपको अमेजिंग रिजल्ट्स मिलेंगे, trust me.
That's all for the
Video I hope do like it, if you do so तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you guys for watching.